नमस्ते, आज हम अध्ययन करेंगे मनु के अनुसार राज्य का कार्य क्षेत्र। मनु ने राज्य के कार्य क्षेत्र का व्यवस्थित विवेचन किया है। राज्य के दायित्वों में मनु ने प्रजा रक्षण, प्रजारंजन एवं धर्म के अनुसार सामाजिक व्यवस्था के निर्वाह को महत्वपूर्ण माना है। प्रजा रंजन के परिधि में मनु ने राज्य द्वारा संपन्न की जाने वाली विभिन्न कल्याणकारी गतिविधियों को सम्मिलित किया है। मनु ने राज्य के कार्य क्षेत्र में प्रथम बताया है प्रजा रक्षण। मनु स्मृति में प्रजा के रक्षण को राज्य का प्रमुखतम कर्तव्य माना गया है। वस्तुतः प्रजा रक्षण को ही राज्य की उत्पत्ति का मूल आधार स्वीकार किया गया है। ग्रंथ में कहा गया है कि व्यक्तियों के जीवन में मत्स्य न्याय की स्थिति उत्पन्न हो जाने की आशंका के प्रतिकार हेतु ब्रह्मा द्वारा राज्य की रचना की गई है। अतः राजा का प्रथम कर्तव्य राज्य के व्यक्तियों की रक्षा करना है। मनु राज्य के अपरा, आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों से प्रजा की रक्षा को आवश्यक मानते हैं। उन्होंने इस कार्य को संपन्न करने के लिए राजा को दंड का अवलंबन लेने का परामर्श दिया है। आंतरिक दृष्टि से अपराधियों एवं समाज कंटकों से प्रजा की रक्षा के साथ ही बाह्य आक्रमणों से प्रजा की रक्षा को भी मनु ने राज्य का महत्वपूर्ण दायित्व माना है। बाहरी आक्रमण अथवा युद्ध की स्थिति में प्रजा को होने वाली हानि की आशंका को दृष्टिगत रखते हुए मनु ने शासक को अनिवार्य होने पर ही युद्ध को अपना, अपनाने का परामर्श दिया है। दूसरा, लोक कल्याण। मनु स्मृति ने प्रजा पालन को राज्य का महत्वपूर्ण दायित्व माना है। मनु ने प्रजा के लिए चारों पुरुषार्थ, धर्म, अर्थ, काम व मोक्ष की स्थापना करने को राज्य के महत्वपूर्ण दायित्व में सम्मिलित किया है। चारों पुरुषार्थ की सिद्धि के राजकीय कर्तव्य की परिधि इतनी व्यापक है कि यह प्रजा के भौतिक, नैतिक एवं आध्यात्मिक कल्याण के समस्त आयामों को समाहित कर लेती है। मनु ने शासक को परामर्श दिया है कि वह समय समय पर प्रजा के सुख दुख की जानकारी प्राप्त करता रहे तथा विभिन्न प्रकार की आवश्यकता की वस्तुओं की प्रजा के लिए पूर्ति की समयबद्ध व्यवस्था करता रहे। मनु ने माना है कि समाज के विभिन्न वर्गों को आवश्यकता और पात्रता के अनुसार अनुदान देना राज्य का कर्तव्य है।
मनु ने प्रजा के सर्वतोमुखी कल्याण को सुनिश्चित करने के लिए शासक से समस्त विद्याओं, त्रय, आन्वीक्षिकी, वार्ता और दंड नीति का सम्यक उपयोग करना अनिवार्य माना है। तीसरा, अर्थव्यवस्था पर नियंत्रण। मनु ने व्यक्ति के जीवन में अर्थ को महत्वपूर्ण स्थान प्रदान किया है तथा प्रजा की भौतिक और आर्थिक उन्नति को सुनिश्चित करना राज्य का कर्तव्य माना है। मनु ने राजा से यह अपेक्षा की है कि वह प्रजा से न्यायपूर्वक कर ग्रहण करे तथा संपत्ति व समृद्धि के अन्य साधनों की रक्षा के प्रति प्रजा को आश्वस्त करे। मनु ने राज्य की सुदृढ़ आर्थिक व्यवस्था के हित में शासक से प्रजा से उसकी सामर्थ्य के अनुसार कर लेने तथा प्रजा पर करों का अनावश्यक भार न डालने का परामर्श दिया है। वह व्यापारियों द्वारा प्रजा के प्रति किए जा सकने वाले आर्थिक अपराधों जैसे मिलावट, अधिक मूल्य लेना, कम तोलना आदि से प्रजा की रक्षा करे। चौथा पॉइंट है सामाजिक व्यवस्था का निर्वाह व नियमन। मनु स्मृति में सामाजिक व्यवस्था का निर्वाह व नियमन राज्य का दायित्व माना गया है। राज्य से यह अपेक्षा की गई है कि वह समाज में प्रत्येक वर्ण के सदस्य द्वारा उसके निर्धारित कर्तव्यों के पालन को सुनिश्चित करे। मनु स्मृति में धर्म को संपूर्ण सामाजिक व्यवस्था का आधार माना गया है। ग्रंथ में व्यक्तियों द्वारा स्वधर्म पालन को आवश्यक माना गया है, क्योंकि इसी के माध्यम से समाज में धर्म की संस्थापना व वर्ण व्यवस्था का निर्वाह हो सकेगा। इसी प्रकार समस्त वर्णों एवं आश्रमों की रक्षा को भी राज्य के आवश्यक दायित्व के रूप में स्वीकार किया गया है। पांचवा, न्याय की व्यवस्था। मनु स्मृति में न्याय को राज्य के सर्वाधिक महत्वपूर्ण कर्तव्य के रूप में वर्णन किया गया है। राज्य की उत्पत्ति के प्रसंग में मनु ने संकेत दिया है कि नीति एवं धर्म पर आधारित न्याय को मत्स्य न्याय की तुलना में प्रतिष्ठित करना राज्य का परम कर्तव्य है। मनु के अनुसार राज्य अपनी दांडिक शक्ति के प्रयोग द्वारा समस्त व्यक्तियों को उनके कर्तव्य पालन में संलग्न रखता है एवं उनके द्वारा आचरण की मर्यादाओं के उल्लंघन को रोकता है। मनु यह स्वीकार करते हैं कि मनुष्य में उच्छृंखलता की प्रवृत्ति स्वाभाविक है, अतः दंड का भय ही व्यक्तियों को न्याय और कर्तव्यों के पथ पर दृढ़ रख सकता है।
छठा, प्रशासनिक प्रणाली का निर्वाह। मनु ने राज्य के दायित्वों की पूर्ति के लिए एक सक्षम और संगठित प्रशासनिक व्यवस्था को अनिवार्य माना है। मनु ने राजा को परामर्श दिया है कि वह प्रशासन व्यवस्था व कर्मचारियों तथा अधिकारियों पर समुचित नियंत्रण रखे तथा यह सुनिश्चित करे कि राज्य के कर्मचारी प्रजा के प्रति दायित्वों का निष्ठापूर्वक पालन करते रहें व शक्तियों के दुरुपयोग द्वारा प्रजा को पीड़ित न करे। सातवां, परराष्ट्र संबंधों का निर्वाह। मनु ने परराष्ट्र संबंधों के विवेकपूर्ण संचालन को राज्य के आवश्यक कार्यों में सम्मिलित किया है। मनु की मान्यता है कि अंतर्राज्यीय संबंधों के सतर्कतापूर्ण संचालन द्वारा शासन प्रजा को बाहरी आक्रमणों से सुरक्षित रख पाता है। मनु के अनुसार परराष्ट्र संबंधों में शासक युक्ति और विवेक के प्रयोग द्वारा यह सुनिश्चित कर सकता है कि राज्य को अनावश्यक युद्धों में न उलझना पड़े। मनु ने अंतर्राज्यीय संबंधों के संचालन के लिए एक सैद्धांतिक रूपरेखा प्रस्तुत की है तथा शासक को इस संबंध में मंडल सिद्धांत, षड्गुण नीति तथा उपायों का विवेक सम्मत पालन के लिए निर्देश दिया है। अब हम देखेंगे मनु के मंत्री परिषद संबंधी विचार। मनु ने स्वीकार किया है कि मंत्री परिषद राज्य कार्यों को सुचारू रूप से चलाने के लिए अनिवार्य होती है। वह इससे युक्त राजा ही धर्म दंड का उचित प्रयोग कर सकता है। मनु ने शासकीय शक्ति को अकेले राजा द्वारा प्रयुक्त किए जाने को अनुचित व अव्यवहारिक माना है तत् माना है। मनु ने शासक को परामर्श दिया है कि वह राजकार्य के सुचारू निर्वाह हेतु सात आठ मंत्रियों की नियुक्ति करे, वह उनके परामर्श की सहायता से अपने कार्य को संपन्न करे। मंत्री पद पर नियुक्ति हेतु योग्यताएँ। मनु स्मृति में मंत्री का उच्च कुलोत्पन्न होना एक आवश्यक योग्यता के रूप में स्वीकार किया गया है। मनु स्मृति में शास्त्रों के ज्ञान, शूरवीरता, शस्त्र विद्या में निपुणता एवं योग्यता के अन्य समस्त परीक्षणों में सफलता आदि को मंत्री के आवश्यक गुणों में सम्मिलित किया गया है।
मनु ने कहा है कि मंत्री को वंश परंपरा एवं चारित्रिक रूप से शुद्ध होना चाहिए। मनु के अनुसार मंत्री को बुद्धिमान, स्थिर चित्त अर्थात आपत्ति काल में भी न घबराने वाला व शत्रु पक्ष के दबाव से राज्य हित के विपरीत आचरण को न करने वाला होना चाहिए। मनु ने मंत्रियों का आलस्य रहित ज्ञानी व अपने कार्य के प्रति उत्साही होना भी आवश्यक माना है। दूसरा, मंत्रियों के दायित्व एवं अधिकार। मनु स्मृति में मंत्रियों के विशिष्ट दायित्वों के संबंध में वर्णन किया गया है। ग्रंथ में विभिन्न पदों पर नियुक्त किए जाने एवं परीक्षण विधि के संबंध में हुए विवेचन के आधार पर मंत्रियों के दायित्व एवं अधिकारों का स्पष्टीकरण किया जा जा सकता है। मनु का कथन है कि विभिन्न राज्य कार्य हेतु अध्यक्षों की नियुक्ति की जानी चाहिए, जिनका कार्य राज्य कर्मचारियों के कार्यों की देखभाल करना है। इसी प्रकार यह स्पष्ट किया गया है कि मंत्री को आलस्य रहित होकर नागरिकों द्वारा किए गए कार्यों को देखना चाहिए। इस प्रकार मंत्रियों का यह कर्तव्य माना गया है कि प्रजा एवं राज्य कर्मचारियों के कृत्यों का निरीक्षण करते रहें। मनु ने दूसरे राष्ट्रों के दूतों की नियुक्ति, भेजे गए गुप्तचरों एवं दूतों के कार्यों के निरीक्षण इत्यादि कार्यों में शासक को मंत्रियों से मंत्रणा करने का परामर्श दिया है तथा मंत्रियों का यह दायित्व माना है कि वे उपयुक्त विषयों पर शासक को उपयुक्त परामर्श दें। तीसरा, मंत्री परिषद की कार्य प्रणाली। प्राचीन भारतीय ग्रंथों में शासक द्वारा मंत्रियों मंत्रियों से मंत्रणा किए जाने के संदर्भ में दो विभिन्न विधियों का विवेचन प्राप्त होता है। मंत्री परिषद के सदस्यों से पृथक पृथक गोपनीय विचार विमर्श एवं संपूर्ण मंत्री परिषद से सामूहिक रूप से विचार विमर्श। मनु के अनुसार शासक को महत्वपूर्ण व जटिल समस्याओं पर मंत्री परिषद के सदस्यों से पृथक पृथक एकांत में मंत्रणा करनी चाहिए एवं सब सदस्यों से मंत्रणा करने के उपरांत स्वविवेक से निर्णय लेना चाहिए। किंतु सामान्य शासकीय कार्यों के संदर्भ में मनु सामूहिक रूप से की गई मंत्रणा को उपयोगी मानते हैं।
फोर्थ, मंत्रणा की गोपनीयता। मनु ने मंत्र की गोपनीयता की आवश्यकता पर विशेष बल दिया है। इस संदर्भ में मनु स्मृति में मंत्रणा के लिए उपयुक्त स्थल, मंत्रणा का समय व आवश्यक परिस्थितियों का स्पष्ट विवेचन किया गया है। मनु का मत है कि जिस राजा के मंत्र को दूसरे लोग नहीं जानते, वह राजा कोष से हीन होने पर भी संपूर्ण पृथ्वी पर भोग करता है। इस प्रकार मनु ने मंत्र की गोपनीयता को राजा एवं राज्य के वैभव में वृद्धि के लिए आवश्यक माना है। मनु का मत है कि मध्याह्न अथवा अर्धरात्रि में मानसिक खेद व अशांति से रहित होकर शासक को मंत्रियों से मंत्रणा का कार्य करना चाहिए। अर्धरात्रि एवं दिन के मध्य का समय सामान्य रूप से समस्त व्यक्तियों हेतु विश्राम का समय होता है। अतः इस समय के चयन का औचित्य संभवतः यह है कि ऐसे समय में मंत्रणा में व्यवधानों की उपस्थिति की आशंका न्यूनतम होती है। मंत्रणा स्थल के रूप में मनु ने निर्जन वन, पहाड़ एवं एकांत प्रासाद को उपयुक्त माना है। उनके अनुसार मंत्रणा स्थल से मंत्रणा के समय बुद्धिहीन, मूक, बगीर, तिर्यग योनि से उत्पन्न पक्षी जैसे कि तोता, मैना आदि, अत्यंत वृद्ध व्यक्ति, म्लेच्छ, रोगी, स्त्री, व्यंग यानी कि कम या अधिक अंग वाले सभी को हटा देना चाहिए, क्योंकि इन व्यक्तियों की अस्थिर बुद्धि के कारण वे अपमानित होने पर मंत्र का अन्यत्र भेदन कर सकते हैं। मंत्रियों को शासन में महत्वपूर्ण भूमिका प्रदान करते समय मनु ने उन्हें पद पर नियुक्त किए जाने से पूर्व उनकी योग्यता एवं उपयुक्तता के समुचित परीक्षण को अनिवार्य माना है। धन्यवाद।